गांव की गलियों में जब तक पड़ोसन चीखते घर में न घुसे और कोई गर्म खबर ना सुना दे, तब तक लगता नहीं है कि दिन उगा भी है। ऐसे ही शुक्ला परिवार के घर में उनकी पड़ोसन बसंती चीखती हुई आती है। अरे ओ संतरा, कहाँ गई शुक्लाइन आज? अरे अमर की मम्मी सुनती हो क्या? अरे वाह शुक्ला जी, आप तो आज सुबह सुबह दाढ़ी मूछ कर रहे हो, डाई भी लगाए हो, कहीं फिर से शादी करने का तो इरादा नहीं? <laughs> बसंती की बक बक का किसी के पास कोई जवाब नहीं था। लो आ गई अमन की मम्मी। भाभी जी आज सुबह सुबह? अरे सुबह कहाँ दिन हो रहा है, आठ बज रहे हैं अमन की मम्मी। और ये क्या शुक्लाइन, तुम भी आते ही इतनी बात करने लगती हो कि हम काम की बात भूल ही जाते हैं। हाँ भाभी जी, आप तो अपनी बात कहाँ ही बोल पाती हैं। बोलिए बोलिए, आपको देते हैं मौका, बताइए सुबह सुबह कौन सी लॉटरी निकल पड़ी आपकी? आपको पता नहीं है क्या शुक्लाइन? अरे मोहल्ले में सरकारी गाड़ी आई है, पैखाने का फॉर्म बांट रही है, कह रही है लॉटरी सिस्टम है, जिसका नंबर आ गया उसके घर में पक्का पैखाना बनेगा, वो भी सरकारी खर्च पर। हम तो कह दिए इनसे कि दुई ठुक फॉर्म लगा दियो हमारे। क्या है ससुरी, किस्मत बड़ी चमकीली है हमरी, एक ना एक फॉर्म तो निकल ही जाएगा। <laughs> क्यों शुक्ला जी? शुक्ला जी तो बेचारे छोटे से शीशे के सामने दांत चियार के रह गए और गांव की बसंती लिबर लिबर करके चलती बनी। शुक्ला जी जरा हमारा भी फॉर्म लगवा दो एक, वो कुछ दिन में अमर की बहू आ जाएगी तो वो खेत में लोटा लेकर पैखाना जाती कैसी लगेगी? ईश्वर की कृपा रही तो लॉटरी में हमारा भी नाम आ जाए, क्या पता।
सही बोल रही हो भगवान, ये सारी जिंदगी चपरासी की नौकरी करके एक पक्का पैखाना तो मैं बनवा ना सका और बात करता था तुमको सपनों वाला घर देने की।
ए जी छोड़िए आप भी, ये जो भी जैसा भी है हमारा प्यारा घर है। अब चलिए जल्दी लड़की के घर जाना है ना, मुश्किल से अच्छे घर वाली लड़की मिली है, वरना तो आजकल तो लड़के वालों की बजाय लड़की वाले मुंह फाड़ने लगे हैं। कहते हैं लड़के का घर जब तक पक्का नहीं होता कोई भी हमारे अमर को अपनी बेटी नहीं देगा, पर हमारी जो बहू आएगी उसका परिवार भी उतना ही अच्छा है। तभी अमर हाथ में फाइल थामे बाहर से आता है। उसका मुंह उतरा हुआ था। क्या हुआ ललवा, इतना क्यों मायूस होवे, काम हुआ कि नहीं? अमर तभी अपनी माँ को छेड़कर हंसकर कहता है।
हाँ माँ हाँ, लोन पास हो गया। कोऑपरेटिव बैंक पूरे दो लाख का कर्जा देने को तैयार है बाबा। अब शुक्ला जी पैदल नहीं, अम्बेसडर में जाकर लाएंगे अपनी बहू को। और माँ अब बैंड भी आएगा और घोड़ी भी। और ये ले तेरी बनारसी लाल साड़ी और बाबा का रेशम का कुर्ता।
अमर अपनी माँ को साड़ी निकाल कर देता है और बाबा को कुर्ता। दोनों माँ बाप की आंखों में पानी था। वो अपने बेटे अमर को गले लगाते हैं। तभी अमर की छोटी बहन पुष्पा भी आ जाती है। और भैयू मेरे लिए क्या?
तेरे लिए तेरी दो चुटिया के लिए दो लाल रिबन ले ले और अपनी भैंस की पूछिया को बांध ले। <laughs>
पुष्पा अमर की बात से चिढ़ जाती है और उसके पीछे भागती है उसको मारने के लिए। छोटे से घर में दोनों की हंसी की किलकारियां गूंज रही थी। शुक्ला जी और शुक्लाइन दोनों भाई को देख इमोशनल हो गए थे।
बस अब पांचवा सदस्य भी ऐसा ही आ जाए, एकदम हम जैसा। बस फिर एक रोटी में से पांच कौर बांट कर खाई लेंगे हम सब। क्यों शुक्ला जी?
हाँ, एकदम तुम जैसी आए, जो इस छप्पर से घर को भी तुम्हारी तरह स्वर्ग समझे। अब चलो चलो, लड़की वालों के जाने का समय आ गया है।
और शुक्ला परिवार फटाफट तैयार होकर अमर के रिश्ते के लिए लड़की देखने निकल पड़ते हैं। जैसी बाहर आते हैं, अमर शुक्ला जी के लिए एक पुराना स्कूटर तैयार रखता है।
अमर ये, अरे अमर बाबू के पिताजी हो तुम, तनिक स्टाइल विस्टाइल मार के चलो। स्कूटर पर जाओगे तो थोड़ा इंप्रेशन बनेगा, और अम्मा को भी बैठाए ले जाओ, वरना पूरा दिन मुंह बनाए घूमेंगी कि अमर के पापा में जवानी चढ़ गई है और हमको ना टोके।
भक बुड़बक। शुक्ला जी खुश होकर स्कूटर स्टार्ट करके शुक्लाइन के सामने लाकर उसे बैठने का इशारा करते हैं और शुक्लाइन उनकी बाजू को थाम कर बड़े अंदाज में उस पर बैठ जाती है।
बेटा पर तुम दोनों, हम आ जाएंगे बाबा, तुम दोनों निकलो।
दोनों रवाना होते हैं, पर अमर के पास वहां पहुंचने का कोई चारा नहीं था। भैयो, ये स्कूटर और हम लोग कैसे?
अरे एक तो दोस्त का है, उसने बोला धीरे धीरे पैसा देकर चुका देना, अभी तुम ले जाओ राजा। और हमारा क्या है, मैं तो तेरे कंधे पर बैठकर चल लूंगा। ले उठा तो जरा मुझे। <laughs> अरे भाग क्यों रही है? अच्छा चल बस से चलते हैं।
और दोनों भाई बहन बात करते हुए बस में बैठकर निकल जाते हैं अपने आधे से सपने की ओर। छोटे घरों की यही खासियत है, छोटी चादर होने के बावजूद पांव फैलाना जानते हैं, या फिर चादर से पांव बाहर आने पर पूरी रात चाहे मच्छर इनके सपनों का खून चूसते रहे, मगर ये लोग सपना देखना नहीं छोड़ते। शायद यही सपने इनको जिंदा भी रख पाते हैं। झिलमिल की माँ हैरान परेशान सी इधर उधर जा रही थी, कभी कुछ उठा रही थी, कभी कुछ गिरा रही थी। अरे मॉम चिल ना, ऐसा भी क्या बड़ा तूफान आ रहा है कि तुम इतना परेशान हो रही हो? तुझको नहीं पता आज तेरे लिए कितना बड़ा दिन है। आखिरकार लड़के वालों को तू पसंद आ गई और बस एक आध फॉर्मेलिटी करके आज रिश्ता पक्का करने आ रहे हैं। उफ्फो, लड़के वालों के सामने अगर अभी इतना फैल जाओगी तो उनको अपनी वैल्यू कैसे शो करेंगे मॉम? झिलमिल जाकर सोफे पर लेट जाती है। झिलमिल, ये क्या, तू यहाँ क्यों फैल गई है? जा जाकर तैयार हो जा। वैसे भी शादी का वेन्यू ही फाइनल करने के लिए आ रहे हैं वो, दूसरा शहर है, पता नहीं सब कैसा होगा। ये तेरे डैड को तो जैसे कोई चिंता ही नहीं है, देख कैसे बैठकर न्यूज पढ़ रहे हैं। अरे सुनाई दे रहा है नहीं तुमको? और झिलमिल, तूने अभी तक कपड़े नहीं बदले? मॉम प्लीज, मेरे कपड़ों में क्या दिक्कत है? वैसे भी उन लोगों को देखने दो मेरा ग्लैमर। लड़का ओपन माइंडेड है, मैंने बात करी थी उससे। हे राम, तूने बात करी? मैं ना कहती थी ये काम खराब कराएगी, ये लड़की अपने रंग दिखाकर उनको पहले ही भगा ना दे, यही डर रहता है मुझे तो। अरे तुझे कोई लेकर जा रहा है एहसान मान, वरना तेरे जैसे ठाट बाट है ना, तुझको कोई नहीं झेल सकता।
बेटा, अभी भी समय है, वक्त के साथ रहना सीख ले। Blah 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 blah, मुझे कुछ नहीं सुनाई दे रहा मॉम, बाय बाय। और झिलमिल अपने कमरे में जाकर दरवाजा पटक देती है। तुम मेरी ताजा खबर सुन लो, बाहर ट्रक में सारा दहेज का सामान लोड हुआ है या नहीं? वो तुम देख लोगे या ये मर्दाना काम भी मैं ही करती घूमूं? थोड़ी तो चिंता कर लो कुमार अपनी बेटी की। मैं नहीं चाहती उसे अगले घर में कोई भी कमी हो। तभी दरवाजे से आवाज आती है।
एक मिनट, क्या बोला आपने?
स्कूटर सड़क पर रुक चुका था। शुक्ला जी अपनी शुक्लाइन को लेकर नुक्कड़ पर बनी एक छोटी सी दुकान से एक मिठाई का डब्बा खरीदते हैं। तभी शुक्लाइन देखती है डब्बे की मिठाई पर मक्खी बैठी है और शुक्ला जी मक्खी को उठाकर फेंक देते हैं, जिसे देखकर शुक्लाइन उसे घूर कर देखती है।
अरे शुक्लाइन, ये गरीब की मिठाई है, मक्खी सूंघ कर हर बार यहीं बैठेगी, आदत पड़ गई है इसकी तो। क्यों, तुमको नहीं पड़ी?
हम्म, अब चलो, ब्याह हाथ भी देना है, बच्चे तो पहुंच भी गए होंगे। आप ही धूम के ऋतिक रोशन बनकर स्टाइल मारकर देर से लाए हैं। और शुक्ला शुक्लाइन हाथ थामे हुए उस आलीशान घर के बाहर आकर खड़े हो जाते हैं। तभी शुक्ला जी हाथ से पर्ची निकालते हैं। ई घर था क्या?
<laughs> तुम भी ना क्या मजाक करती हो, महलों वाली थोड़ी आएगी हमारे तबेले में। पर्ची में लिखा है, मैंशन से बाहिने मुड़कर एक ठोक सड़क गांव में जाती है, बस नाक सीध में वहीं जाना है। हम तो बस चमचमाता शीशा में बाल सेट करने रुक गए तनिक। देखो तो बड़ा ही पैसा लगता होगा ना ऐसे पत्थर लगाने में। एक दिन हम भी ज्यादा नहीं पर घर के बाहर एक ठो पत्थर जरूर लगाएंगे।
हाँ जरूर, बड़ी बड़ी बातें और बस विमल पान मसाला खाते दाने दाने में बकेती का दम। अब चले। और शुक्ला शुक्लाइन वहां से चले जाते हैं और एक गांव के छोटे से घर के सामने खड़े होते हैं।
हाँ यही घर है, देखो तो अमर और पुष्पा की चप्पल भी निकल रही है। चलो अंदर।
दोनों अंदर जाकर देखते हैं तो लड़की और लड़की के घर वालों के साथ अमन बैठा हुआ था। लड़की अमन के बाजू में बैठी थी, नजर झुकाए सहमी सी।
बात बात किए कि नहीं? अरे कर लियो बात समधी जी, हमारा परिवार तो इस मामले में मॉडर्न है। जाओ बेटा बात कर लो।
और बिंदिया और अमर अगले कमरे में चले जाते हैं।
<coughs> बोलो कुछ, तुम्हारी आवाज सुनी है। माँ बता रही थी कि तुम गुस्से में भी मीठा बोलती हो। <laughs> तनिक गुस्सा होकर भी दिखा दो हमको।
बिंदिया ये सुनकर शर्मा कर हंसती है और मुंह फेर लेती है।
कुछ लाए हैं तुम्हारे लिए, जानता हूँ तुम पलटोगी नहीं, इसीलिए खिड़की में रख रहा हूँ। बाबूजी ने कहा है कि रिश्ता अगर ओके होता है तो कल ही ब्याह कर तुमको साथ ले जाएंगे ट्रेन से, जैसे फिल्मों में देखा है ना, हाथ पकड़कर, वैसे ही। ये चीज रख रहे हैं, अगर हाँ तो इसे लगाकर बाहर आना।
बिंदिया अमर की बात सुनकर और शर्मा जाती है। अमर जेब से एक सुंदर बिंदी का पत्ता निकालकर खिड़की में रख देता है और कमरे से बाहर आ जाता है। बिंदिया मुस्कुराते हुए बिंदी देखती है और आईने के सामने आकर अमर की बिंदी माथे पर सजाकर बाहर आती है। अमर उसे देखकर समझ जाता है और दोनों की राम मिलाई जोड़ी का ब्याह कल की तारीख को तय हो जाता है।
रौनक झिलमिल के दरवाजे पर अपने परिवार के साथ खड़ा था।
हमें कोई भी सामान देने की क्या जरूरत है आंटी जी, भगवान की दया से सब है हमारे पास।
तभी पीछे से उसकी माँ मोहिनी रौनक की चिकोटी काटती है। बहन जी, अब आजकल के बच्चे इंस्टाग्राम की रील्स देखकर पगला चुके हैं कि बाप बेटी को दो जोड़े में विदा क्यों नहीं करते। पर आप खुद ही बताओ भला, हो सकता है ऐसा? अब बाप तो चाहेगा ना कि अपनी बेटी को एक से एक फैंसी चीजें दे, कितने अरमान जो होते हैं उनके। और एक तू है कि बहन जी आप भरवाओ, ट्रक भरवाओ। <laughs>
झिलमिल नहीं नजर आ रही।
वो अपने कमरे में है, तुम वहीं चले जाओ बेटा। और रौनक झिलमिल के कमरे में जाकर उसे पीछे से बाहों में जकड़ लेता है। जाओ बाबा जाओ, मुझे नहीं आता तुम पर कोई प्यार व्यार। पहले बताओ, मेरा ससुराल वाला कमरा अपडेट किया?
कर दिया जान।
मेरी वार्डरोब?
यस जान।
मॉम कहती है कि संस्कारी बनकर रहो, कपड़े ढके पहनो। तुम ही बताओ अब।
अरे मॉम को छोड़ो, तुम तो भले ही कुछ मत पहनना जान, बस तुम शादी के लिए हाँ बोलो, मैं कल ही तुमको ले जाऊंगा वहां से।
हट नॉटी बॉय। अच्छा तुमको मैं संस्कारी चाहिए हूँ या फिर?
मुझे तो तुम स्पाइसी चाहिए हो, एकदम मेरी तीखी मिर्ची। <laughs>
और रौनक और झिलमिल की शादी भी कल के लिए तय हो जाती है। बिंदिया की विदाई को अब कुछ घंटे भी नहीं बचे। ये देखकर उसके माँ बाबा थोड़ा इमोशनल हो जाते हैं।
बिटिया बैठो जरा हमारे पास।
और बिंदिया अपने बाबूजी के पास बैठ जाती है।
बिटिया, इस घर में तुमको सब कुछ कम ही मिलाना, पढ़ाई लिखाई भी कम, अच्छा खाना भी कम, लाड भी कम, ज्यादा मिला तो सिर्फ अभाव, हर चीज का भाव। कहते हैं बाप बिटिया को फूलों की तरह रखता है, पर हम तुम्हारे जीवन में फूल तो उगा ही नहीं सके बिटिया। अपने इस गरीब बाप को माफ कर दो बिटिया। मैं तुम्हारी मजबूत छत की बजाय हमेशा टपकता छप्पर ही बना। कभी दुख टपकता रहा तो कभी पैसों की तंगी। तुमको कुछ देने की बारी आई तो मैं तो तुमको ही दान करने लगा। अपने इस गरीब बाप को माफ कर दो।
बिंदिया के बाबा हाथ जोड़कर अपनी बेबसी लाचारी के बोझ तले झुक रहे थे। बिंदिया की आंखें नम थी। तभी उसकी माँ अपनी चुनरी की गांठ से कुछ गले से नोट निकालती है और बाप मैले गमछे से कुछ जोड़ा हुआ धन निकालता है।
पूरी जिंदगी चप्पल घिस कर तेरा बाप ये दहेज जुटा पाया बिंदिया।
बाबा, मैंने कभी वो सपने नहीं देखे जो मेरे बाबा को दुख दे। मैंने हमेशा इस टूटी छत को ही अपना सारा आसमान माना। मेरे बाबा का लाया मेहनत का अनाज ही मेरी मीठी रोटी बना। और क्या चाहिए था मुझे? आप ऐसे मत बोलो ना, मुझे हंसते हुए विदा कर दो ना बाबा। इस बोझ के साथ मैं अगले घर में कैसे जाऊंगी?
कि मेरे बाबा मेरी वजह से बेबस हैं, लाचारा सा महसूस कर रहे हैं? नहीं बिंदिया, हम कभी तुझे लेकर लाचार नहीं होंगे। तू तो भाग्य लक्ष्मी है हमारी। बिंदिया, बस वक्त में आज से लेकर हमारे मरने के बाद भी जहां भी जाए अपने संस्कारों को महकाती जरूर रहना। हमने तुझे कुछ नहीं दिया, पर संस्कार हमारे हर दौलत से बड़े हैं बिटिया मेरी। हाँ माँ, पर मेरे पास भी आप दोनों के लिए कुछ है और आप मना नहीं करोगे बिल्कुल भी। और बिंदिया बाबा को एक नई हवाई चप्पल देती है और माँ को एक नजर का चश्मा। मेरे बाबा की पुरानी चप्पल से एड़ियां छिलती है, क्या मैं इतना भी नहीं जानती? और मेरी माँ दूसरों के कपड़े सिलते सिलते अपनी आंखें जो खो बैठी है, क्या मुझे नहीं दिखता? या आप दोनों के लिए। पर बिंदिया पैसे? माँ, चार साड़ी की क्या जरूरत थी? दो साड़ी लेकर मैंने उन पैसों से बाबा के पाँव और तेरी आंख दोनों मजबूत कर दी। हूं ना मैं समझदार?
<laughs> बहुत समझदार, पर तुझको विदा करके मेरी आत्मा फट रही है बिंदिया। लग रहा है कोई सीने पर पत्थर रखकर मेरी बेटी मुझसे छीन रहा हो। हे विधाता, क्यों चलाई ऐसी रीत कि अपनी जनी बेटी को ही दूसरों को सौंप दूं? क्या एक बेटी का बाप कमाकर उम्र भर उसे नहीं खिला सकता? कैसा दस्तूर है ये बिंदिया की माँ, कैसा दस्तूर है। मज्जा बिटिया, मज्जा मेरी बिंदिया, तेरा कमजोर बाप और कमजोर हो जाएगा। <laughs>
ए जी, संभालिए खुद को, बेटी को विदा होने से रोकेंगे क्या? चलिए बखत हो गया है, मंदिर जाना है। और दुल्हन बनी बिंदिया और अपने बाबा का हाथ पकड़े पकड़े घर की दहलीज लांग कर बाहर आती है और पलटकर अपना घर देखती है। तीन साल की बिंदिया अपने जवान बाबा का हाथ पकड़कर घर के अंदर जा रही है। फिर बड़ी बिंदिया छोटी बिंदिया को देखकर मुस्कुराती है। बिंदिया दहलीज पार करते हुए जब पलटकर देखती है तो नन्ही बिंदिया की याद को वहीं अपने बाबा के पास छोड़ आती है और नम आंखों से मुस्कुराती है और छोटी बिंदिया उसे अलविदा करके विदा कर देती है। बिंदिया को लेकर उसका परिवार मंदिर पहुंचता है, जहां अमर अपने परिवार के साथ था। बिंदिया चुनरी ओढ़ती है और अमर के साथ फेरे लेने लगती है। झिलमिल दुल्हन बनी घर के सोफे पर पांव फैलाकर बैठी थी और अपने ही हिसाब किताब में लग रही थी। पास में बैठा नौकर सर झुकाए खड़ा था। एसी रखवा दिया?
जी मैम साहब।
मेरी हनीमून की टिकट कराई? मेरा हनीमून वाला सूटकेस रखा?
जी मैडम।
मेरी लग्जरी शूज का बॉक्स? मेरा होम थिएटर रखवाया या नहीं? पता है ना, बिना रॉक म्यूजिक के मुझे लगता ही नहीं कि मैं जिंदा हूँ। हनी सिंह, बादशाह, किंग, रफ्तार सब मेरी दुनिया है। उफ उफ।
जी मैडम जी, सब रख तो दिया, बताया ना आपको।
और ये सुनकर झिलमिल नौकर को जोरदार लात मारती है। बदतमीज, अगर मैं दस बार पूछूंगी तो दस बार बताना होगा। ऐसा क्या चढ़कर जवाब दे रहे हो, इडियट।
वो सॉरी Sorry madam.
अरे जाओ देखो जरा, ये गधी फिर से नौकरों से पंगा कर रही है। अब क्या करूं इसका? लगता है चार नौकर भी साथ भेजने पड़ेंगे, तब जाकर कहीं इसे कोई घर में रखेगा। बिटिया देख, हमने तो तुझे हर तरह सह लिया, पर अगले घर में हमारी लाज बचाए रखना। जहां पर्दा करना पड़े पर्दा कर लेना, जहां चुप रहना हो रह लेना, कैंची की तरह जुबान ना चलाना, वरना किसी दिन तेरी जुबान और हमारी नाक दोनों ही कट जाएगी, समझी?
अब चलो चलो मंडप में चलो, बगल में ही गार्डन है, पर लड़की वालों से पहले तो लड़के वाले पहुंच गए होंगे। अब चलो भी। और सुनो लड़के, तुम सारा सामान रखवाकर ट्रक रवाना करो। मेरी बेटी को ससुराल में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। और सब सामान इसके बाप का दिया होगा, तो ससुराल में भी रानी की तरह रहेगी मेरी झिलमिल।
डैड, बस एक आप ही समझते हो मुझे। मॉम का बस चले तो मुझे घूंघट में ही रखे। घूंघट ही करना है वहां, प्रथा है हमारे आज तो रिवाज मानना ही होगा। नहीं, बस मैं कोई जिद नहीं सुनूंगी, समझी? कामिनी झिलमिल का घूंघट खींच देती है और वो भी मंडप में पहुंचती है जहां पर रौनक खड़ा था।
क्या बात है, घूंघट वगैरह?
मेरी मॉम भी ना। हे, ये तुम्हारी तो ऐसी नहीं है ना? ए जी, ट्रक में सामान तो काफी नजर आ रहा है, बस एक बार ये रवाना हो तो कलेजे को ठंडक पड़ जाए मेरे तो। चलो, आखिर अमीर बहू का कोई तो सुख मिलेगा। ऐसा ट्रक मिले तो इसके थोड़े नखरे तो उठा ही लूंगी। और सामान का ट्रक रवाना हो जाता है।
हाँ, ट्रक रवाना हो गया है, नंबर नोट करो।
एक तरफ अमर बिंदिया की शादी हो रही थी, दूसरी तरफ झिलमिल और रौनक की। समाज को दो भागों में बांटने वाली शादियां, एक शादी जहां साजो सज्जा में लगे रंग बिरंगे फूल ही इतने महंगे थे कि आधे गांव के पूरे साल का राशन इतने में आ जाए। वहीं दूसरी ओर मंदिर में फूलों के नाम पर भगवान के चरणों में रखे चार फूल और बिंदिया और अमर के गले में लटकी दो गेंदों के फूलों वाली माला। पर शादी चाहे एक करोड़ वाली हो या एक हजार रुपए वाली, सब में कॉमन होता है ये लाल सिंदूर और काले मनियों वाला मंगलसूत्र, जो दोनों लड़के अपनी अपनी दुल्हनों के बदन पर सजा चुके थे। और इस तरह विवाह संपन्न हुआ। अब घड़ी आ गई थी विदाई की। विदा होना ही तो सबसे रुलाने वाला सीन है। दोनों लड़कियां बाप की छाती से लगकर बिलख बिलख कर रो रही थी। एक मिनट डैड, मेरा मस्कारा ना खराब हो जाए कहीं। हाँ अब ठीक है डैड। <laughs> मुझे नहीं जाना डैड।
मेरी बिंदिया का ख्याल रखना जमाई जी, और कोई भूल चूक हुई हो तो माफ करना।
बिंदिया, अपने संस्कार ना भूलना बेटिया। जा, तेरा संसार चमन बना रहे। <laughs> माँ, बाबा। दोनों लड़कियां रोती सी अपने पतियों के साथ निकल पड़ी। एक बैठी हाथ रिक्शा में, एक बैठी महंगी कार में। झिलमिल रौनक की शेरवानी से ही अपना नाक पोंछ देती है और रौनक उसे घूरता है। क्या ऐसे क्या देख रहे हो? ये शेरवानी मेरे ही डैड ने तो दिलाई है तुमको। Chill bro.
Bro, now we are married Jhilmil.
Whatever. Driver, start AC, it's too hot ना।
और रौनक गाड़ी के बाहर देखने लग जाता है और एयरपोर्ट के लिए निकलता है, जहां एकदम से झिलमिल के आंसू सूख भी गए थे। बिंदिया की पलकें अभी तक भीगी थी, वो घूंघट में ही सुबकते चली जा रही थी। ये देखकर अमर बिंदिया का हाथ थामता है और अपनी जेब से रुमाल निकालकर उसे देता है।
मैं हूं ना, मैं बाबा से मिलाने तुमको लाता रहूंगा, पक्का। रो नहीं बिंदिया।
बिंदिया अमर का कांधा थामकर उस पर अपना सर टिका लेती है। उधर रौनक एयरपोर्ट पर जा ही रहा था, तभी उसको एक मैसेज आता है। क्या हुआ, तुम्हारा मुंह क्यों लटक गया?
ओह शिट, हमारी फ्लाइट्स कैंसिल हो गई हैं, मगर कैसे जाएंगे अब?
तभी रौनक के माँ बाप चौधरी चौधराइन की भी गाड़ी आ जाती है। अरे फ्लाइट का रिफंड मिलेगा या नहीं ये बता। कम ऑन आंटी, देख तो अभी भी आंटी बुला रही तेरी माँ को। अरे माँ बोलना माँ, सास हूँ तेरी। <laughs> कितनी भोली है ना मेरी बहू। वो ट्रक कहाँ तक पहुंचा होगा? अब तू आंटी बोल या शांति, मेरे को कौन सा फर्क पड़ता है। <laughs>
अब वापस कैसे लौटें? अरे ट्रेन से चलते हैं, स्टेशन भी पास ही है, चलते हैं वहीं।
क्या कहा, ट्रेन से? ईयो, हाउ चीप। मेरे डैड ने आज तक मुझे ट्रेन के चीप क्लास डब्बों में जाने नहीं दिया।
अरे बेटा, इस ट्रेन में काम करके ही इतना बड़ा बेटा पाल दिया है मैंने। डैडी रेलवे में ही काम करते थे। अब चलो झिलमिल, घर जाना जरूरी है, चलो।
और सब स्टेशन के लिए निकलते हैं। उधर अमर भी बिंदिया को लेकर स्टेशन की बेंच पर बैठा था।
चाय पियोगी? रुको, मैं तुम्हारे लिए चाय लेकर आता हूँ, तुम यहीं रहना, माँ बाबूजी भी आते ही होंगे, पर तुम किसी के आगे ज्यादा बोलना बोलना मत, जमाना बहुत ही खराब चल रहा है।
और अमर चाय लेने चला जाता है। तभी बेंच के पास कुछ लोग आकर बिंदिया को घूरने लगते हैं। डरकर बिंदिया अपना घूंघट नीचे कर लेती है।
ले आओ, ये तो मुंह ही ढक ली है, अब ताड़े किसको?
तभी दूसरी ओर से झिलमिल बेपरवाह सी खुले मुंह फाड़ते हुए इधर उधर देख रही थी। तभी मोहिनी की नजर उन घूरते लोगों पर पड़ती है।
अरे उधर देखो जरा हसीन नजारा तो देखो तो, खुद हमारे पास चलकर आ रहा है, तनिक पास से देख लेते हैं, कितना हसीन नजारा है। आओ सब साथ में ताड़ेंगे।
और वो लोग झिलमिल के पास बढ़ते हैं। तभी मोहिनी झट से झिलमिल का लंबा घूंघट निकाल देती है। ये क्या कर रहे हो तुम? काहे सब लोगों को मुफ्त का सिनेमा दिखा रही हो? हमारी बहू को जनता घूरे अच्छा लगता है क्या? बस अब ये घूंघट तो तुम्हारा ससुराल जाकर ही खुलेगा। झिलमिल ये देखकर इरिटेट हो जाती है और इधर उधर देखने लगती है। हाउ गवार, जरा सा कुछ भी बोलो तो उसका हमेशा उल्टा ही करती है बुढ़िया। एक काम करती हूँ, कुछ बोलती ही नहीं हूँ, बोलूंगी नहीं तो चुप ही बैठी रहेगी पगलेट। और झिलमिल आगे चलने लगती है। तभी अपने घूंघट से मुश्किल से देख पा रही झिलमिल को अचानक से भयंकर भीड़ उसकी तरफ आती नजर आती है। ओ shit, oh shit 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 shit. एकदम से ट्रेन का इंजन बजता है और तभी झिलमिल का हाथ भीड़ में कोई पकड़ लेता है और उसे डब्बे में चढ़ा देता है। उधर बिंदिया का भी हाथ थाम कर डब्बे में चढ़ा दिया जाता है। ट्रेन अपनी जगह से निकल तो चुकी थी, मगर क्या वो अपने सही स्टेशनों पर सवारी को उतारेगी या फिर कहानी कुछ और ही जगह जा रही है?
टेंशन पर घूंघट की आड़ में घूम रही तबाही वाली झिलमिल के आसपास अचानक भीड़ का ऐसा जमावड़ा आ खड़ा होता है। अरे अरे, एक्सक्यूज मी, ये तुम मेरे को धक्का काहे को मार रहे हो? उधर शांत स्वभाव की बिंदिया बेंच पर बैठी थी कि तभी थक हार कर मोहिनी भी वहीं आकर बैठती है। ट्रेन चल पड़ती है और रौनक झिलमिल का हाथ पकड़कर फटाफट ट्रेन के डब्बे में चढ़ जाता है।
अरे तुम ऐसे भटकोगी तो भीड़ में गुम हो जाओगी, फिर इस भीड़ में कैसे ढूंढूंगा मैं तुमको? जल्दी चलो, स्टेशन पर ट्रेन पांच मिनट से ज्यादा नहीं रुकती है।
और अमर बिंदिया का हाथ पकड़कर ट्रेन में चढ़ जाता है।
अरे अरे, जगह दो हमारी बीवी को बैठने की, हटो बे, बैठने दो, खड़ी खड़ी थक जाएगी वरना बेचारी। और सुनो जान, तुम सो जाओ, जब स्टेशन आएगा मैं उठा दूंगा।
उधर अमर भी अपनी पत्नी के साथ बैठ गया था। ट्रेन का डब्बा खचाखच भरा था और आगे चलकर बिंदिया अमर के कंधे पर सर टिकाकर सो गई। रात में जब ट्रेन रुकी तो नींद में अलसाई बिंदिया का हाथ पकड़कर अमर ने उसे स्टॉपेज पर उतार दिया। मैं बहुत थकी हुई हूं ना, मुझसे चला नहीं जाएगा। ये सुनकर अमर बिंदिया को झट से गोद में उठा लेता है और बिंदिया उसकी गोद में ही सो जाती है।
रिक्शे वाले भैया, गिलौरी चलोगे? कितनी सवारी है? पांच। अरे भाई, रात में काहे हमाऊ मजे ले रहे हो तुम? ये रिक्शा है, कोई बाबा जी का उड़न खटोला नहीं जो सारा गांव समा जाए। तीन सवारी चल सकती है, चलना है तो बताओ, वरना किसी और को बैठाएं।
और अमर उसकी बात सुनकर इधर उधर देखता है तो वहां कोई दूसरा रिक्शे वाला उसे नहीं नजर आता है। ये देखकर वो अपने थके माँ बाप और बहन की ओर देखता है।
जाना है ना? माँ, बाबा, छुटकी, तुम तीनों बैठ जाओ।
पर बबुआ, तुम तुम कैसे आओगे? दुल्हन भी साथ है।
हम पैदल आ जाएंगे माँ, यहाँ से छह किलोमीटर ही तो दूर है। बस तुम सब पहुंचो, हम भी पीछे पीछे आते हैं।
ना ना मुन्ना, तू और दुल्हन बैठ, हम और तेरे बाबा पैदल आते हैं। बहू को उठाकर कितना चलेगा?
पूरी उम्र चलूंगा माँ, अब से एक आंधे बिंदिया की हर जिम्मेदारी उठाने को तैयार है। और हाँ, इसका तो मुझे बोझ ही नहीं लग रहा है, जैसे मेरे ही शरीर का कोई हिस्सा मुझसे लग रहा है। तुम सब जाओ, मैं आता हूँ।
और अमर घर वालों को भेजकर अपनी बीवी को गोद में उठाकर पैदल ही गांव निकल पड़ता है। बिंदिया उसकी सीने से लगकर खूब चिपक रही थी। एक पत्नी के लिए पति की बाहों से महफूज जगह कोई दूसरी है भी नहीं। अमर चलता जा रहा था, उसके पांव दुखते गए, मगर वो नहीं रुका। रात गुजर रही थी और दिन उग रहा था और वो अपने गांव आ पहुंचता है।
मंजिल पास दिखते ही कुछ थकानें अपने आप हल्की लगने लगती हैं। हम दोनों अपने संसार में आ चुके हैं मेरी जान।
अमर बिंदिया को उठाए गांव को पार करके आ रहा था और आसपास की औरतें, बच्चे वगैरह नई बहू को देखने के चाव से पीछे पीछे चलते जा रहे थे और उस भीड़ को पार करके आ चुकी थी सबके हिस्से का बोलने वाली बसंती भी।
अले अले काकी, तुम मेरी चप्पल तो चल कर जा रही हो।
धत, काकी लगती हूँ तुझे मैं? आंटी बोल मुन्ना, आंटी। अभी लियो, कल की बात देखो, मैं इनके साथ कफे में गई। अरे कफे नहीं समझे भाभी जी, कफे, जहाँ काफी चाय पीते हैं, महंगी जगह होती है, ऐसा रंग बिरंगे गद्दे वाली कुर्सी लगाकर रखते हैं उसमें कफे। तो वहाँ एक लेडीज लोग आई रही मेरे पास और कहती है इनको, भाई साहब ये आपकी बिटिया है क्या, बड़ी सुंदर है। <laughs> लियो भाभी जी बताओ, हमको इनकी बेटी समझी हो। फिर वो इनने बताया कि अरे ये हमो बीवी है। तब उसका खुला मुंह हम खुद अपने हाथों से बंद किए कि बेचारी शाक में मर वर ना जाए, फिर हम पर मर्डर का चार्ज और लग जाएगा और इतनी लल्लन टॉप कैदी जेल में चली जाएगी। <laughs> तो, तो बैठे बैठे कल ये बात हो गई। बताओ। <laughs> क्या बोली, सुंदर है? तब तो काकी पक्का वो खुद कैसी होगी मैं समझ गई। ये सुनकर संतरा अपनी बेटी को घूर के चुप रहने को कहती है। अरे बिटिया, तुम आजकल के बच्चों को कहाँ पचती है बड़ों की तारीफ, कोई कर दे तो। लाली पाउडर जो ना लगाए ना हम, सोचो शुक्लाइन अगर लाली पाउडर जिस दिन हम लगाने लग जाएंगे तब तो इस बहुरिया को भी माफ कर देंगे, और अगर पहन लिया हमने ऐसा लाल जोड़ा तब तो ये अमर बेटा तो कहीं हमको ही ना उठा ले ऐसे गोद में <laughs> जैसे अभी बीवी को उठा रखा है। <laughs> अरे मजाक कर रही हूँ अमर की मम्मी, जॉकिंग ओनली। <laughs> अरे अमर बेटा, बहू को गोद में ही उठाए रखेगा या पाँव जमीन पर भी रखने देगा? काकी वो पाँव में कांटा न लग जाए कहीं, भैया इस बात से डरते हैं। <laughs>
छुटकी की बच्ची, तुझे तो अभी बताऊंगा मैं, रुक जरा, ही ही निकालूंगा तेरा तो।
लड़ बाद में लेना, पहले बहू को चौखट पर उतार और जाकर गुनगुने पानी से पाँव धो ले अपने, तब तक हम इधर की रस्म कर लें। अमर आहिस्ता से बिंदिया को जमीन पर उतारता है और उसका शरीर थामे रखता है। नींद से बिंदिया की मुंडी तो अभी लुढ़क ही रही थी
सुनो, अब उठ जाओ, भीतर जाकर रस्मों के बाद एक बार फिर से सो न जाना, कोई टेंशन की बात नहीं है।
और दुल्हन थोड़ा होश में आकर सीधी तो खड़ी हो ही जाती है। अमर भीतर जाता है और अपने जूते उतारकर बाथरूम में जाता है और देखता है कि उसके पाँव में पैदल चलने से खून के चकते बन रखे हैं।
ये ससुरे चमड़े के जूते ही काट लिए लगते हैं, किराए वाले उठाकर कुछ भी साइज दे देते हैं जूतों का। अब फिर तो हमको ही अपना पाँव करना पड़ता है ना इन जूतों में। अब देखो जगह जगह छाले कर दिए, खाल उतर गई। हाँ, पर फिक्र नहीं है, मुझे अपनी पत्नी के लिए इतना कष्ट उठाना तो हर पति का धर्म होता है। यही तो है हमारे प्यार की पहली निशानी बिंदिया।
अमर सोचकर ही शर्मा जाता है। वो तकलीफ में था, मगर फिर भी उसके चेहरे पर कोई शिकन नहीं थी। ट्रेन का इंजन बजता है और रौनक की आंख खुलती है। झिलमिल अभी भी उसके कंधे पर सर टिकाए सो रही थी। ये देखकर उसकी सास मोहिनी झिलमिल को घूरे जा रही थी। अपनी माँ को ऐसा देख रौनक हंस देता है। क्यों रे, ये तेरी बीवी उठती उठती नहीं है क्या, या सिर्फ सोने के लिए आई है शादी करके?
<laughs> अरे मॉम, वो क्या है, तुम ही देखो, आजकल ये भारी भारी लहंगे पहनकर पूरा दिन रहो। पाव किलो की तो लड़कियां खुद होती हैं और लहंगा इनका बीस किलो का। ऐसे में थकान तो हो ही जाती है। तुम तो देखी ही हो इसके माँ बाप ने कितने नाजों से रखा है। ये ट्रेन वगैरह कहाँ देखी है इसने पहले? प्लेन से जाने वाली शादी वाले दिन ट्रेन में धक्के खा रही है, नींद तो आएगी ही।
तुम बस ऐसे घूरना बंद करो।
अच्छा ठीक है ठीक है। तभी मोहिनी रौनक के हाथ में झिलमिल का हाथ पकड़े देखती है। अरे रौनक, ये तो इतना गोरा कैसे लग रहा है अचानक? शायद धूप का फोकस गिर रहा लगता है। मुझको क्या, ट्रक भी पहुंच रहा होगा, बस मुझे तो माल से मतलब है। कब आएगा अपना स्टॉप? और इनका भी स्टॉप आता है। रौनक झिलमिल को हाथ थमाता है और वो थाम कर ट्रेन से उतरकर उनके साथ बाहर आती है। गाड़ी खड़ा देख झिलमिल बोलती है, इसकी क्या जरूरत थी, घर तो पास ही होगा, वैसे ही चले जाते। अरे वाह, हृदय परिवर्तन। पर बेटा क्या है ना, नई बहू को पैदल ले जाते हम थोड़े कम अच्छे लगेंगे। अब जब कार ने आने में तकलीफ कर ही ली तो जरा तुम भी बैठने की तकलीफ कर ही लो। और सब कार में बैठते हैं। बीच में बैठा था रौनक, उसमें एक तरफ उसकी बीवी और दूसरी तरफ उसकी माँ बैठी थी। बेचारा रौनक अब बात किससे करता है।
सोचा था दो प्यार की बात कर लूंगा झिलमिल से, ताकि घर आने से पहले थोड़ी कंफर्टेबल हो जाए, मगर ये मॉम आ बैठ गई बगल में। अब अगर इनकी बजाय झिलमिल से बात करी तो ये बोल पड़ेंगी, अच्छा शादी हुए एक दिन ना हुआ और मेरा बेटा मुझी को बाय बाय कर रहा है। ओ God, no more emotional drama. मैं चुप ही बैठता हूँ।
और गाड़ी उनके घर के बाहर आकर रुक जाती है। झिलमिल कार के बाहर आती है। अब कहाँ जाना है जी?
अब कहाँ जाओगी तुम? अभी कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, यही तुम्हारा घर है, हमारा घर है।
ये दरवाजा खुलता है और दरवाजे पर खड़ा होता है रौनक का छोटा भाई ऋतिक।
Oh excuse me guys, hello भाभी, मैं ऋतिक, आपका देवर। वो कायदे से तो यहाँ आपकी मॉम इन लॉ खड़ी होनी चाहिए, पर मॉम को तो ट्रक का ध्यान रखना था ना।
तभी मोहिनी ऋतिक को कोहनी की मारती है।
आई I mean mean, आपका ध्यान रखना था, तो ये सब मैंने अरेंज कर दिया, क्योंकि ये छोटा बेटा भी घर की बेटी जैसा ही तो है। <laughs>
मोहिनी आकर ऋतिक से थाल ले लेती है और हंसती है। <laughs> इसकी तो आदत है अपनी बकवास बातों में सबको हंसाना। क्यों बेटी? अरे मैं तो बेटी ही बुलाऊंगी तुमको। देखो मैं और चौधरी जी। अरे ससुर, तुमरे बरसों से दो लड़कों के बीच में जिंदगी काट रहे हैं, एक बेटी की तमन्ना तो रह ही गई थी, तो बस आज से तुम पूरी करोगी वही आरजू हमरी बिटिया झिलमिल। मोहिनी झिलमिल की आरती उतारती है और चावल का कलश जमीन पर रख देती है। आसपास सोसाइटी की हाई क्लास औरतें भी थी। ओहो, इसने तो अभी तक घूंघट नहीं उतारा, कितनी भोली है मेरी बहू भी। बस मम्मी जी जो कहती है सब तुरंत मान जाती है। बिटिया चल अब घूंघट हटा दे और रिलैक्स हो जा, ये अपना ही घर है। चल रौनक, ये शर्मा रही है तो तू ही अपना हाथ से हटा दे बहू का घूंघट। ये सब भी तो देखें कि चांद ही ले आई मैं तो घर। उधर संतरा भी बिंदिया के स्वागत की आरती करती है और अमर भी पीछे आकर खड़ा हो जाता है। सच लग रहा है, एक सपना सच हो रहा है। अमर अब तू ही बोल इसे, ये घूंघट हटाए। अरे बोलना क्या है, तू ही खोल दे।
इतनी लजाएगी तो पोता पोती कैसे देगी हमको? <laughs> इधर अमर बिंदिया के चेहरे से घूंघट हटाने को हाथ बढ़ाता है और उधर रौनक के भी हाथ झिलमिल के घूंघट की ओर बढ़ रहे थे कि तभी चौधरी का फोन बजता है और दोनों के घूंघट जैसी हटते हैं, मोहिनी और संतरा की फटी आंखों के साथ चेहरे सफेद पड़ जाते हैं, हाथ से थाल छूट जाती है। घूंघट में दुल्हनें अदल बदल हो चुकी थी। रौनक के घर सांवली बिंदिया जा चुकी थी और अमीर खाने की शहजादी झिलमिल आ खड़ी थी गरीब खाने की दहलीज पर। झिलमिल सामने का नजारा देखकर कान पर हाथ रखकर जोर से चीखती है, आह, कौन हो तुम सब? उधर मोहिनी चीखती है, आह, कौन हो तुम? बिंदिया लहंगा मुट्ठी में भीजे कांप रही थी। वो कुछ समझती कि तभी चौधरी बोलता है,
चौधराइन, तेरो ट्रक तो चोरी है गो।
इतना सुनते ही चौधराइन मोहिनी वहीं दहलीज के भीतर रखे चावल के कलश पर जा गिरती है धम और बेहोश हो जाती है। बिंदिया वहीं बर्फ सी बनकर खड़ी रह जाती है। झिलमिल ने वहां चिल्ला चिल्लाकर कोहराम मचा दिया था। ट्रेन की पटरियों का रुख बदलते तो सबने देखा है, मगर इस ट्रेन ने जो दुल्हनों का फेर बदल किया है वो अब सबकी जिंदगियां बदलने वाला है।
ट्रक बीच रास्ते से ही लापता हो गया चौधराइन।
क्या ट्रक गायब हो गया? ये सुनते ही चौधराइन तो वहीं चौखट पर अपने अंगे बंगे बिखेर कर बेहोश हो जाती है। बिंदिया पुतला बना सब देख रही थी। आसपास सब लोग उसको देखकर बातें बना रहे थे, मगर बिंदिया के कान दिमाग सब सुनना चुका था। उधर महलों की रानी गोबर थेपने वाली बस्ती को देखकर चीख पड़ती है, आह, कौन हो तुम लोग? ये हमारी बहुरिया नहीं है। अरे इसको तो हम देखकर ब्याह कर लाए थे। अमर, पर ये है कौन? <laughs> लो कर लियो बात। ट्रेनों में आज तक बैग बस्ते गायब होते जा रहे थे, पर शुक्लाइन ने तो अपनी बहू ही गुमा दी। गुमाई तो गुमाई, जे का लड़का तो किसी और की लुगाई पकड़ कर ले आया। <laughs> तभी हम सोचे रंग तो लड़की का गेहुआ बताया था हम सबको, तो फिर ये मदर डेयरी जैसी सफेद कैसे हो गई? बसंती की बातों की चाशनी लेकर सब शुक्ला परिवार का मजाक बनाते हुए हंसने लगते हैं। ओह, अब समझी, मैं किडनैप? हाँ, किडनैप करके लाए हो ना मेरे को तुम। अभी रुको, पुलिस पुलिस पुलिस!
एक मिनट, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। पहले ये बताओ तुम हो कौन और मेरी बिंदिया कहाँ है?
मैं झिलमिल हूँ। और कौन बिंदिया? तू कौन है बे? तू ही उठाकर लाया ना मुझे। Police police!
देखो, इस गांव में पुलिस तो क्या, उसकी गाड़ी का हॉर्न तक नहीं आता है। जरूर कुछ गलतफहमी हुई है। एक बार अंदर चलकर बात करते हैं।
ए जी, मुझको तो चक्कर आ रहा है। अमर झिलमिल को अपने घर लाता है और दरवाजा लगाने लगता है ताकि घर का तमाशा घर में ही रहे। तभी दरवाजे के बीच में बसंती अपनी टांग लगा देती है। अरे मुझे तो अंदर आने दे अमर। <laughs> क्यों भाई साहब, मैं तो घर की ही हूँ। हाँ बेटा, एकदम सही कह रहा है, लगा दे दरवाजा, लगा दे, वरना ये जनानियां राई का पहाड़ बनाने आ जाएंगी। अमर दरवाजा लगा देता है। झिलमिल इधर उधर बैठने के लिए सोफा ढूंढ रही थी, मगर सब पुराना सामान पड़ा था।
बैठो और फिर बताओ पूरी बात।
तुम्हारे सर पर बैठ जाऊं क्या? कहाँ बैठूं? जगह कहाँ है इस कबाड़ खाने में? एक काम करो, दो चार कबूतर लाकर उड़ा दोगे तो कबूतर खाना भी लगने लग जाएगा ये। बसंती ये सब देखकर मन ही मन मजे ले रही थी। तभी वो शुक्लाइन की ओर देखकर इशारा करती है, देखा शुक्लाइन, जुबान तो देख, इसके बदले हुए सामान की। लगता है कैंची ही बोल पड़ी हो। राम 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 भला करे तेरा तो अब।
देखो आप जो भी है, अभी बैठिए और बताइए क्या हुआ, कैसे हुआ।
झिलमिल मजबूरी में जमीन पर ही सहम कर बैठती है। मेरी प्लेन कैंसिल हुई और भीड़ में उस इडियट सास ने घूंघट करा दिया। फिर ट्रेन आई, तब धक्के से डब्बे में चढ़ी और उसके बाद इस तबले में आ गई। How cheap you. भाभी, पर आप हो कहाँ से? ये भाभी शब्द सुनते ही सब पुष्पा को घूर के देखने लगते हैं। अरे अब देखा जाए तो फिलहाल तो भाभी ही है ना ये, तो बस। Just shut up you idiot. मैं जामनगर से हूँ। Can you please call the taxi so I can go back to my rich life? You poor people. Amar Jhilmil की बोली को समझने की कोशिश कर रहा था।
शहर के लिए बस एक ही ट्रेन आती है जिसमें हम लोग आए हैं। अब इसके बाद तो हफ्तों बीत जाते हैं, पर इस रूट पर कोई ट्रेन ही नहीं है।
क्या ये क्या कह रहे हो? तो अब मेरा क्या होगा?
इसीलिए तो झटपट हमने शादी का मुहूर्त जगाया था हमारी बिंदिया के साथ। न जाने बेचारी कहाँ होगी कहाँ नहीं। अरे सब मुंह क्या ताक रहे हो, मॉम को उठाओ।
सब मोहिनी को उठाकर सोफे पर रखते हैं और पानी मारकर उठाते हैं। हाँ, क्या क्या हुआ? टोल नाके पर तो नहीं रोक लिया ट्रक?
ओहो मॉम, इधर पूरी भाभी नहीं मिल रही है और तुम्हें उस स्टूपिड ट्रक की पड़ी है।
मोहिनी उठकर बिंदिया को देखती है जो अभी भी चौखट बाहर ही खड़ी थी। उसके चेहरे की हवाइयां उड़ रही थी। कौन है तू? चोर, डाकू, लुटेरी दुल्हन है क्या? इधर क्या करने आई है? और झिलमिल कहाँ है? मैं बिंदिया हूँ, मुझे नहीं पता मैं यहाँ कैसे आ गई। मैं तो स्टेशन पे थी, वो मुझे पकड़ कर ले गए और फिर ये सब हो गया। <laughs> लो, जो यहाँ खड़ी इसको तो ये भी नहीं पता कि आई कहाँ से। अरे इसको छोड़कर आ जहां से भी आई है। आफत ही आफत का दिन है आज तो। ऋतिक, जरा झिलमिल के घर पे फोन तो लगा। ऋतिक फोन लगाता है मगर वहां कोई भी फोन नहीं उठाता है। मोहिनी की टेंशन बढ़ती जा रही थी।
मॉम, भले ही ये झिलमिल भाभी नहीं है, मगर इनको ऐसे दरवाजे पर बाहर कब तक खड़ा रखोगे? अंदर तो आने दो।
ऋतिक की बात सुनकर रौनक का ध्यान बिंदिया पर जाता है और पहले वो उसे ऊपर से नीचे तक देखता है।
आ, हम्म, ये तो ऊपर से नीचे तक बासी लग रही है, कोई चमक नहीं, कुछ भी ऐसा नहीं जो देखकर खुश हो जाऊं। कहाँ मेरी झिलमिल और कहाँ ये रात का अंधेरा।
बेचारी बिंदिया कि तभी मोहिनी की नजर बिंदिया के हाथ के सोने के कंगनों पर पड़ती है और उसकी आंखों में चमक आ जाती है। अरे अरे, तू कैसी बात करता है रौनक, हर दुल्हन में चमक तो होती ही है, भले ये तेरी दुल्हन ना हुई मगर है तो नई नवेली। आजा बेटा अंदर आजा, पानी पिएगी? रुक तू इधर बैठ, मैं पानी लाती हूँ।
रौनक बेटा, तेरी माँ पागल वागल है क्या? ये ट्रक का सदमा इतनी जल्दी सही कैसे हो गया बेटा?
मोहिनी पानी लाकर जैसी बिंदिया को देती है उसके हाथ पर पानी गिरा देती है। अरे अरे देखो तो हड़बड़ाहट में मैंने क्या कर दिया। अरे बहू तेरा चूड़ा खराब हो जाएगा, नमी है ना, ला कंगन निकाल के दे दे, मैं सुखाकर सुरक्षित रख दूंगी। बिंदिया भोली भाली तो थी ही, तो मोहिनी जैसा कहती वो करती जा रही थी। उसने सब निकालकर मोहिनी के हाथ में थमा दिया। बहुत सयानी बिटिया हो तुम, जो भी हो पी लो पानी पी लो। मोहिनी बिंदिया का सर सहलाकर मुस्कुराते हुए अंदर जा रही थी कि तभी वो देखती है कि कंगन को जहां जहां से छू रही थी वहां से पीला रंग छूट रहा था। ये देखकर मोहिनी की सारी चमक ढल गई। वो पलट कर आती है और सोफे पर बैठी बिंदिया के पीछे से एक जोरदार लात मारती है। बिंदिया ग्लास समेत नीचे गिरती है और डरकर दुबकने लगती है। नहीं मारो हमको, नहीं मारो, हम कुछ नहीं किए। भीड़ इतनी थी कि कौन हमारा हाथ पकड़ कर ले गया, साथ में कौन था कौन नहीं, इस घूंघट में कैसे देखते। अरे घूंघट से देख नहीं सकती थी तो अपने पति की आवाज भी नहीं पहचानी। दैया माँ जी, इतनी थकान के बाद सब आवाजें एक जैसा ही लग रही थी। माँ जी ना बोलियो, और तू जो माँ को याद कर रही है, तेरी उस माँ ने नकली कंगन क्यों दे दिए? फिर भी ऊपर से मेरे घर में ठाट से बैठकर पानी पी रही है। अरे पानी के बदले में क्या देगी? है क्या तेरे पास? ना घर का पता, ना गांव का पता, ना सोना ना चांदी, फिर क्यों बैठी है सोफे पर? जा चौखट बाहर बैठ। मोहिनी बिंदिया को चौखट के बाहर बिठा देती है और बिंदिया बस रोती जाती है। मोहिनी के घर में टेंशन का माहौल बढ़ रहा था। बिंदिया के बाबा पेटी से बिंदिया की दी चप्पल निकालकर पहनते हैं और उसकी माँ ऐनक पहनकर हाथों में हाथ थामकर अपना बस्ता उठा रहे थे।
बाप बेटी की शादी के लिए अपना जीवन भी गिरवी रख सकता है, बदले में बस मेरी बेटी की हर खुशियां भगवान उसे देता रहे। अब ये घर तो नहीं बचा।
मेरा घर तो आप ही हो जी।
तो चले तीर्थ, लौटकर देखते हैं ईश्वर कहाँ रहने को जगह देता है।
और बिंदिया के माँ बाप गरीबी को भी पिकनिक की तरह समझकर निकल पड़ते हैं तीर्थ को, अपनी उस कुटिया पर मजबूरी का ताला करके। झिलमिल के मॉम डैड के घर के बाहर भी ताला लग रहा था और तभी प्लेन में उसकी मॉम डैड एक दूसरे से सट कर बैठे हुए थे।
अगर ये अचानक मलेशिया की बिजनेस ट्रिप नहीं आती तो कल झिलमिल के ससुराल जरूर होकर आते।
ट्रिप भी जरूरी थी ना, वो भी समझो। दो महीने की ट्रिप पर आप अकेले जा रहे थे मुझे छोड़कर। अच्छा हुआ मैं चली आई।
अरे एक बार झिलमिल को फोन तो कर लूं।
नहीं, अब से हमें ही सख्त बनना होगा। हमने हमारी बेटी को इतना सुख दे दिया कि उसे पता नहीं है दुख दर्द पीड़ा संघर्ष किसे कहते हैं। आप उसे लड़ने दीजिए अपनी नई जिंदगी से, या तो कुछ बन जाएगी या बिखर जाएगी, मगर जो अभी है कम से कम वैसी तो हरगिज नहीं रहेगी।
आप मन को काबू में रखिए और ये कुछ दिन एक बाप को यहीं इंडिया छोड़ दो तुम और मेरे साथ मेरे पति बनकर चलो, समझे?
<laughs> ओके डार्लिंग, जैसा तुम कहो।
और झिलमिल के डैडी फोन वापस जेब में रख लेते हैं। तभी प्लेन के साथ साथ ये अदला बदली की बची खुची उम्मीद भी उड़ जाती है। बिंदिया चौखट पर बैठी रो रही थी और शाम हो चली थी। आसपास के सभी लोग आते जाते घूर घूर कर देख रहे थे। आप लोगों ने शहरी कल्चर की एक बात तो देखी होगी कि शहर में अगर आग लग जाए तो कोई जलते घर में झांक कर नहीं देखता, ना ही आग बुझाने आएगा, बल्कि अपने अपने घर की खिड़कियां भी बंद कर लेते हैं। किसी को किसी से खासा मतलब नहीं होता। वहीं गांव में आग तो क्या, बीड़ी का धुआं भी जो उड़ता दिख जाए तो फलां की चाची, फलां की ताई, दादी, मामी, बुआ, फूफी सबको जब तक बता ना दे कि अरे अरे देख लो फला का छोरा बीड़ी फूकता है, तब तक पेट में दर्द कैसे शांत हो। रौनक को बाहर बैठी लड़की में कोई रुचि नहीं थी। घर में मातम छा रहा था। ट्रक भी गया, अमीर बहू भी गई, मुझे कुछ हाथ ना लगा। अरे ये क्या हो गया, हंसू के रोऊं, क्या करूं?
तुमको बस ट्रक ट्रक की पड़ रही है। वहां मेरी ब्यूटीफुल सी झिलमिल पता नहीं कहाँ होगी, किसी के साथ होगी या अकेली होगी।
पर भैया ये कब तक बाहर बैठी रहेगी?
अरे तो इसका इस घर में क्या काम, भेजो बाहर, ढूंढ लेगी अपने आप अपना पता। हम कोई एनजीसी खोल रखे हैं क्या?
एनजीसी नहीं डैड, एनजीओ। और अगर ये बाहर गई तब तो जिनको नहीं पता उनको भी ये पता लग जाएगी, है ना, कि रौनक भैया की दुल्हन तो लापता हो गई है।
नहीं, ट्रक जाए तो जाए, इज्जत ना जाए। ठीक है ठीक है, बुला ले उसे। ऋतिक, इसे कमरा दिखा दे। और सुन लड़की, तू यहाँ की बहू नहीं है, ये बात याद रखना।
भैया का कमरा या फिर?
ठीक है ठीक है, मेरे कमरे में नीचे चटाई बिछा दो, पड़ जाएगी उस पर। पर हमारे पास महल नहीं है तुमको देने के लिए। क्या है कि तुम्हारी भी मांग में किसी के नाम का सिंदूर है, तो सर्वेंट क्वार्टर में तो तुमको ठहराएंगे नहीं। जाओ।
ऋतिक बिंदिया को लेकर बड़बड़ाता हुआ जा रहा था।
आओ भाभी, मेरे पीछे आओ। ओह सॉरी, उप्स, पर मैं आपको भाभी बुलाऊं ऐसे अकेले में ही। वो मेरी हमेशा एक इच्छा रही थी कि मैं भाभी भाभी पुकारता जाऊं। प्लीज। ओके, ये रहा आपका कमरा, और अलमारी से कपड़े ले लेना आप। बाय।
पगले, तुझे तेरे कमरे में उसको रोकने की क्या दरकार थी?
मॉम, हमको क्या पता ये कौन है। हो सकता है भोली शक्ल के पीछे कोई साजिश हो। पुलिस के यहाँ भी जाकर हम ही फंस सकते हैं। तो बेहतर है जिस पर शक हो उसे 24 घंटे नजरों के सामने रखो।
बिंदिया कमरे के अंदर जाती है तो उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है। इतना बड़ा कमरा, मेरा तो पूरा घर भी इससे छोटा होगा। रात में अमर अपने कमरे में चटाई बिछाकर झिलमिल को सोने को बोलता है। क्या मैं यहाँ सोऊंगी? तुम्हारे पास डल्लप का गद्दा भी नहीं है क्या? ईव, how cheap.
अब यही है जो है। सोचा था हमारी बीवी आएगी तो हमारे बदन से लगाकर सुला देंगे, वही बन जाएगा उसके लिए डलप का गद्दा। खैर माफ करना मैडम, आपको तकलीफ हो रही हो तो।
अमर मुंह फेर कर सो जाता है और झिलमिल आड़ी करवट से चटाई पर सो जाती है। उधर बिंदिया के सामने आलीशान सुख सेज सजी हुई थी, मानो झिलमिल और बिंदिया की किस्मत की चादर एक दूसरे से बदल गई हो। अब देखिए आगे क्या होता है।